Oppo A3s Call Settings. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल में Sikho Hindi Me. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं, अगर आपके पास भी ओप्पो का मोबाइल जिसका मॉडल नंबर है Oppo A3s और दोस्तों आप इसमें कॉल की सेटिंग्स करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, आइए जानते हैं। तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको ओपन कर लेना अपने फ़ोन की सेटिंग को। तो आपको फ्रेंड्स ढूंढ के अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। जैसे दोस्तों अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करते हैं तो यहाँ पे कुछ तरह की डिस्प्ले दिख जाएगा। फिर आपको यहाँ पे आना है dual SIM and cellular network पे, तो आपको इस पर टच कर देना है। जैसे दोस्तों इस पर टच करेंगे फ्रेंड्स तो देखिए यहाँ पे आप अपने कॉल की सेटिंग कर सकते हैं। सबसे पहले यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मिला कॉल, तो आपको इस पर टच करना है। जैसे दोस्तों इस पर टच करते हैं तो कई बार को दोस्तों ऐसा होता है कि हमारा जो सेटिंग होती है सिम फर्स्ट पे, जैसे कि यहाँ पे टच है, जब भी हम कोई कॉल करेंगे तो सिर्फ सिम वन से ही कॉल लगती है। और अगर आप सेकंड वाले ऑप्शन पे टच करके इस तरीके से रखेंगे तो आपके सिर्फ सेकंड सिम से कॉल होएगी। अगर दोस्तों आप चाहते हैं कि आपके मन मुताबिक जिस सिम से आप कॉल करना चाहते हैं उस सिम से कॉल हो, तो उसके लिए आपको टच करना पड़ेगा आस्क ऑलवेज वाले ऑप्शन पे। जैसे ही आप इस पर टच करेंगे फ्रेंड्स, जब आप कॉलिंग करने के लिए ओके करते हैं तो आपके सामने ऑप्शन आएगा कि कौन से सिम से आप कॉल करना चाहते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो सबसे पहले आपको ये वाली सेटिंग कर लेनी है। फिर दोस्तों आपको इसको इस तरीके से बैक कर लेना है एक बार। फिर यहाँ पे आपको मिलेगा देखिए friends first and second SIM का ऑप्शन। तो आपको दोस्तों यहाँ पर पहले इसको टच करना है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स कई बार को ऐसा होता है कि आपका ये जो वोल्टी वाला ऑप्शन है ये ऑन नहीं होता, तो आपको इसको अगर ये ऑफ है तो आपको यहाँ से इसको ऑन कर लेना है, अगर ये ऑन है तो बहुत बढ़िया है। और यहाँ पे दोस्तों डाटा रोमिंग का जो ऑप्शन मिल रहा है आपको इसको भी ऑन कर लेना है। जब इसको ऑन कर लेते हैं फ्रेंड्स तो आपको जो है नेट की स्पीड जो है बढ़िया आती है, नेट सही से चलने लग जाता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। और देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे मिलेगा आपको प्रीफेयर्ड नेटवर्क वाला ऑप्शन, तो आपको इस पर टच करना है। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स आपको सेटिंग कर लेनी है फोर जी वाले ऑप्शन पे। तो देखिए फ्रेंड्स यहाँ four G three G two G जो ऑटो आ रहा है तो आपको यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पे सिलेक्ट कर लेना है अगर ये सिलेक्ट ना हो। फिर दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे तो ये मेन पॉइंट जो थे मैंने आपको बता दिए हैं। फिर आपको इसको करना है बैक। तो इसी तरीके से आपको सेकंड सिम की सेटिंग कर लेनी है। यहाँ पे अगर आप सेकंड सिम से नेट यूज़ करना चाहते हैं तो सेकंड सिम के लिए भी डाटा रोमिंग यहाँ पे ऑन कर दीजिएगा फ्रेंड्स। और यहाँ पे वोल्टी वाला जो आप ऑप्शन देख रहे हैं ये वोल्टी वाले ऑप्शन को भी ऑन कर दीजिएगा। जब दोस्तों आप फोर जी इसमें यूज़ करेंगे तो एक ही सिम से यूज़ कर पाएंगे, तो आप एक ही सिम करना चाहें तो एक ही सिम से कर लीजिएगा, दोनों से करना चाहें तो उसमें भी कर सकते हैं। उसके लिए आपको वोल्टी ऑन करना पड़ेगा। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये हमने सेटिंग इसकी कर ली है, तो इस तरीके से सेम सेटिंग है दोनों की। फिर आपको यहाँ पे मिलेगा इंटरनेट वाला ऑप्शन। तो दोस्तों ये कॉल के नीचे जो सेटिंग था तो इसको आपको टच करना है। फिर आप जिस सिम से नेट चलाना चाहते हैं उस सिम को आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। जैसे मेरे को सेकंड सिम से नेट चलाना है तो मैं यहाँ पे सेकंड सिम को सिलेक्ट कर लूँगा और फिर यहाँ पे इसको स्विच कर लेना है। इस तरीके से दोस्तों आप इसकी नॉर्मली सेटिंग कर सकते हैं। और बाकी फिर आपको इसको करना है बैक। जब बैक करेंगे फ्रेंड्स तो यहाँ पे देखिए आपने सारी सेटिंग कर ली है। अगर दोस्तों आपको अपना डाटा ऑन करना है तो यहाँ पे इसको ऑन इस तरीके से कर लेना फ्रेंड्स, ठीक है। तो फिलहाल मुझे भी ऑन नहीं रखना तो मैंने अपना यहाँ पे डाटा बंद कर दिया है। अब आपको बैक कर लेना फ्रेंड्स, यहाँ पे आ जाना आपको कॉलिंग वाले ऑप्शन में, जहाँ से आप कॉल डायल करते हैं तो डायल पैड को इसको ओपन कर लेना है। जैसे दोस्तों आप इसको ओपन करते हैं तो यहाँ पे आपको कॉर्नर की साइड में मिलेगा सेटिंग वाला ऑप्शन, तो यहाँ पे आपको टच कर लेना है। जैसे आप इस पर टच करते हैं तो आपको कुछ तरीके का इंटरफेस शो हो जाएगा फ्रेंड्स। तो देखिए दोस्तों, अगर आप अननोन कॉल्स या कोई कॉल्स को ब्लॉक करते हैं तो यहाँ पे आपको ये ब्लॉक वाला जो ऑप्शन दिख रहा है इस पर आपको टच करना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए कॉल ब्लॉकिंग का ऑप्शन मिल जाएगा आपको। तो यहाँ से आप जो सी चाहे कॉल उनको ब्लॉक कर सकते हैं, अननोन कॉल करना चाहें या ऑल कॉल ब्लॉक करना चाहते हैं जो इनकमिंग आ रही हैं, तो आप यहाँ से इस तरीके से ब्लॉक की सेटिंग कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और अगर आप चाहते हैं कि मैसेज किसी का आ रहा है उसको ब्लॉक करना, तो आप यहाँ से मैसेज को भी ब्लॉक कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे आपको मिल जाएगा ब्लैक लिस्ट वाला ऑप्शन। अगर आपका कोई नंबर ब्लैक लिस्ट में चला गया तो आप यहाँ से आकर निकाल सकते हैं फ्रेंड्स। देखिए मैंने ऑलरेडी यहाँ पे तेईस नंबर जो है ब्लैक लिस्ट कर रखे हैं। यहाँ पे विश लिस्ट में भी कई बार को नंबर जो है चला जाता है, तो आप यहाँ से उसको भी निकाल सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। और यहाँ पे ब्लॉक नोटिफिकेशन, तो यहाँ पे आप नोटिफिकेशन को ऑन रखना चाहें तो ऑन भी कर सकते हैं या फिर ऑफ कर सकते हैं। फिर आपको इस पर बैक कर देना है। यहाँ पे मिलेगा आपको कॉल रिकॉर्डिंग का ऑप्शन। अगर दोस्तों आप किसी व्यक्ति की कॉल रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो यहाँ पे इस ऑप्शन को ऑन कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि सबकी कॉल रिकॉर्डिंग करना तो यहाँ पे रिकॉर्ड ऑल कॉल्स पे आपको ऑन कर देना है, जो कि ऑलरेडी ऑन है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इस तरीके से आपको इसकी सेटिंग कर लेनी है। फिर यहाँ पे मिलेगा आपको वाइब्रेट when answering. अगर जब भी आप कोई कॉल पिक करते हैं या कोई कॉल आपकी कटती है तो आपका जो फ़ोन है हल्का सा वाइब्रेट करेगा, तो आपको यहाँ से इसको ऑन कर देना है। अगर आप इसको बंद करना चाहते हो तो आप यहाँ से इसको बंद भी कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। फिर आपको यहाँ पे मिलेगा कैरियर सेटिंग, तो आपको इस पर टच करना है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स कई सारे ऑप्शन आपको मिल जाएंगे, voice mail, fix dialing number, call forwarding, call bearing और एडिशनल सेटिंग। तो आप यहाँ से इनमें से कोई भी सेटिंग करना है कर सकते हैं। अगर कॉल एडिशनल वाली सेटिंग जो फ्रेंड्स आपकी ये है, यहाँ से आप अपने फ़ोन में कॉल वेटिंग वाले ऑप्शन को चालू कर सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे हमारा जो ये ऑप्शन है चालू है, ठीक है फ्रेंड्स। अगर कोई कॉल आती है आपके बात करने के टाइम पे तो आपको पता चल जाएगा। कॉल बेरिंग वाला जो ऑप्शन दोस्तों इसको आपको ऑफ करना है, इसको यूज़ नहीं करना, नहीं तो आपको कॉलिंग आने जाने में प्रॉब्लम हो जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे मिलेगा कॉल फॉरवर्डिंग वाला ऑप्शन। अगर आप दोस्तों अपने कॉल को फॉरवर्ड करना चाहते हैं किसी अदर नंबर पर तो आप यहाँ से इस वाले ऑप्शन को यूज़ करके अपने कॉल को फॉरवर्ड कर सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये कुछ जो मेन मेन ऑप्शन थे मैंने आपको बता दिए हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप अपने फ़ोन में कॉल सेटिंग्स कर सकते हैं। अगर दोस्तों आपको वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ को लाइक कीजिएगा एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much.